नमस्कार, गुजरात मां गईकाल सांजना पांच वाग्या थी, आज सांजना पांच वाग्या एटलेके 24 कल्लाक नी अंदर COVID-19 ना 380 नवा पॉजिटिव केसेज आव्या छे आजे दिवस्तर्म्यान COVID-19 नी जे चिकीचा इलाज थती हती सारवार थती हती है एमां 15 एवा लोको छे के जेमनों मृत्यू प्राथनिक रीते COVID-19 ना संक्रमन थी अने तेर एवा लोको के जेमने पहले थी अन्य गंधीर बीमारी हती जेने आपने को मॉर्बिड सीरियस कंडिशन केवाई अने एमने COVID-19 नूपन संक्रमन थयू छे अने कुरोना ना संक्रमन थी आलोको वधाराना एक सेकंडरी कारण तरीके गुजरी गया छे आजे 119 जेटला लोको डिस्चार्ज थाईने साजा थाईने घरे पाचा गया छे आजे सारू समाचा रेपंड छे के 500 जेटला लोको अत्यार सुधी कुल 1500 जेटला लोको कोरोना मा जे पहले पीडित थाता पॉजिटिव डेस्ट थे आता सारवार लीधी अने पच्छी बि आजे जे आपनी रिकावरी रेट छे 15 दिवस पहला 7.43 जेटलू हतु ए आजे वधी ने 22 टका एटले आपने जोई है के लगबद 15 दिवस मां 300 प्रतिशा जेटलू आमा सुधारो थायो छे अने जे आजे वाद करी 500 लोको क्यूमुलेटर आज सुधी जे कोरोना थी पीड थाता पण सार्वार लईने साजा थेने वापस घरे गया छे आजे जे सिविल हॉस्पितल नी अंदर जे सार्वार लेना पेशन्स चे एमनी परिस्तिती ने पण एमा जे थोड़ाक दुतियूना केसुस पण बधारे हता एने ध्यानमा राखी ने माननीय मुख्यमंत्री श आजे आपने वाद के आपने बधार सीनियर प्राइविट क्रिटिकल केर स्पेशलिस्ट एने इंटेंसिविस्ट पड़ कहवाय छे ए बधानी मीटेंग अहियाँच सिविल कैंपस मा करी हाती आजे पन ए बधा साथे बपोरे एमनी आखी टीम एमां दॉक्टर तुशार प प्विपेंट पहरी ने समग्र कोविट हॉस्पिटल माजे आईसीउ सेक्शन्स चे त्या एक एक विस्तार माजे ने पेशन्स ने जोया छे अने एमने पड़ इमना इंपुट्स आप्या छे खूबत सरस एक रोस्टर पण बनावी ने इतले एक संकलन साथे आ रीते बाहा पर तजग नो निश्णातों ने आपना हॉस्पिटल्स मालाईने त्या थी एमना पण जे सारा सारा सूचन छे ए बद्धा माटे नी आजे डिसकाशन पण थाई अमली करण पण आजे शरू थाई गियो छे आमा खास नोंदवानी वाद छे के आमा थी तमामें एक युनान चे गुजरातना डॉक्टर्स अमें अही आज बढ़ने आचे हमाया पॉलिजिस बाथी ए भी एक पवित्र भावना साथे एमने पण एक सुंदर आजे निरनाई वी दो छे आने अमल पंशरू था गियो छे आजे अत्यार सुझी चे कुल आपड़ा तियां पॉजिटिव क चे खे 6,625 चे अने वेंटिलेटरी केर पर 26 लोको चे बीजा 4,703 जेतला लोको बिलकुल दे आर आइधर स्टेबल कंप्लीटली रूम एर पर चे के पची सिंपल ऑक्सुजन पर चे अने जेम कैवा मार्यू आजे पंदर सो लोको डिस्चाज ने पाचा गया चे आज इस लेबोरेटरी टेस्ट्स गत 24 लाग मां आपनी जेक शमता चे एना थी पन वधारे पूलिंग नी टेकनीक थी आपने 5,559 साइंट 5,559 टेस्ट्स आपने करया चे अने एमा पन सारा रिजल्ट्स आपने एना लीदे मढया चे अक्रोस दे स्टेट आजे सवार्थी रुमान मानिय मुख्यमंत्री श्री ये काबिनेट नी मीटिंग करया तरत बाद अमारी दिल्ली साथे पन एक विडियो कॉंफरेंस थाई आती मानिय हर्श्वर्दन साथे श्रीमती परीती सूधन जे यूनियन हेल्थ सेकरेटरी चे एमनी साथे मानिय नितिन पतेल साव ना उपस् करी ने सिविल हॉस्पिटल मा छिला घणा समय थी जे बदी आपने प्लानिंग करी रहा छे खूब सारी त्या कामगीरियाने खास पंकच कुमार साब ने एनी जवाबदारी पन छिला महीना थी आपवा मावियू छे जे अंतर मानखा क्या सवलत बदी सारी करवा मावी छे अने हजी एमा क्वालिटी ओफ ट्रीट्मेंट प्रोटोकॉल वगेरा मा सुधारो कैम लावी शकाई जे थी के मृतियू ना दर पन हजी एमा घटाडो थाए एना माटे नी बहुच डीटेल चक्चा थे अने ए मीटिंग ना अंते खास करीने मानिया सीम सावे दिल्ली ना जे खास तजगनों चेक तो आपड़ा एम्ज ना डाइरेक्टर छे डॉक्टर रंदीब गुलेरिया अने एज रीते खास करीने दिली ना पड़ बे तजगनों चे एमने पर डॉक्टर राजेश चावला अपोलो होस्पितल दिली मा थी अने एज रीते देश में एक अने डॉक्टर रोहित पंडित एक त्रणी ने अहीं गुजरात में एक दिवस माटे आवी ने बद्धाज पेशन्स साथे इंटराक्ट करे एमना डॉक्टर्स जे ट्रीटमेंट तजगनों यहां आपी रहा छे आपनी सिस्टम्स पर जोई ने एमना एक्सपर्ट अड्व हजी आपनी कामगीरी मां सारा विजल सावी शके अमदावाद नी जनता ने पण खास कहवानू छे के संक्रमन ने अटकाववा माटे अने जे आबधा ट्रीटमेंट नी प्रोटोकॉल्स ट्रीटमेंट मां हजी पन डिस्चाज रेट उत्रोतर वधे इना माटे सरकार बद् ना साथ थी साथ सुदी कंप्लीट शाट दाउन अने दिवस दर्मियान पर एक दम मिनिमल घरती बाहर निकलवानू आपने एक प्रयास करिये जे ठीके संक्रमन फैलवानी विल्कुल एक शक्यता नहीं वत थाई जाए अने बीजी अगत्यानी वाद छे कि आपड़ा त्या चोरान ती पंचान तका लोको विल्कुल साजा थाईने पाचा आवेज छे एटले एमा आपने बिल्कुल धीरज गुमावाली जरूरत ना थी हाँ अने आपने जोहिये छे कि जे लोको दुखद रीते मृत्यू पामे छे एवाज लोको छे कि जेमनी उमर मोटी छे अथव जेमने अन्य गंबीर बीमारी छे तले ए सावचे थी पहले थी आपने राखिये तो इना थी पर घड़ू फेब पडशे आज एज एज श्री पे बपोरे एक खूबच अगत्यनी मीटिंग आया माननीय नितिन पतेल साब जे आपड़ा माननीय डेप्यूटी सीम साब छे इ जेमने खास अकोविर्ट नाइंटीन माते नी अगत्यनी सुपर्विजन अने मेंटरिंग, मॉनिटरिंग नी जवाबदारी आपवा मारी छे अने मारी उपस्तिती आपकी समगर टीम ना उपस्तिती मां येमां खास करीने अमदावाद ना टॉप जे कहवाई एवा जे जे लोको इंटेंसिविस्स छे अने इंफेक्शन नी अंदर इंफेक्शिने डिजीज उस्मां जेमनी खुबच नी पुणता चेवा गॉक्तर जेंखे ऑई डॉक्तर अदुल केतन देसाई, डॉक्तर आनूंब शुक्लब, Dr. पार्थित मैता, Dr. दिखित, Dr. कमलेश आधा इंस्टिटूट ओफ कार्डियोलोजी में मीटिंग आजे थाई बद्धाना खूप सारा इंपुट्स पढ़ाव्या छे ए बद्धाने अमली करण दिशामा पण तरह तर्च मुखवानों निरणय पण आजे लिवामा आवियु छे जे रीते आपड़े इंस्टिउशन नी एथिक्स कमिटी नी पण मीटिंग करीने आब दा इमना जे सारा सारा मवलिक सजेशन सता कैमके आपने याद राखवानों छे समझवानों छे क्या एक नवी बीमारी छे अने विश्व भर्मा रोजे रोज एनी अंदर नवी नवी डिस्कावरीज नवी नवी रिसर्च ना अधारे जे फाइंदिंग्स जे अनुसंधान ना रिजाल्ट्स आपने मळे चे ना जे परिणा मळे चे एने पन कोई पन विलं करिया वगर तरत अज आपना त्या पने अमल मा मुखवा माटे नू एक अगत्यानों निरणाई लिदू दाकला तरी के टेली मेंटरिंग ना भाग रूपे यहों पन निरणाई लिवामा आवियू के जे वेंटिलेटरी केर पर क्रिटिकल केर ना पेशन्स चे घणी वगत्ते मुटा भागे विश्वभर मां इमने आपने पीट पर सुबडाविये चे पड़े मां त्यारे वैश्विक कक्षा एकास करीने अमेरि एनू पन अमल आपना त्यां लगबत तमाम सेंटर्स मां छेल्ला अठ्वाडिया दस तिवस्ती थायू छे तेली मेंटरिंग नी पन आजे रिव्यू अने इनी वाद पन करवा मावी एना जेतला पन सारा पॉजिटिव रिजल्स चे नी पन वाद करवा मावी अने आ बत्त वस्तु अमल मा इटले सरकार बिलकुल इच्छाच करे छे आने अमल मा पन जड़प थी आवी बत्ती जे नवी नवी संशोधन जे नवा नवा प्रयासों चे प्रकल्पों छे भारत भरना तजगनों तरफ थी पन गुजरात ना जे टॉप स्पेशलिस्ट चे एमना जे इन पूट्स चे एना अधारे अने विश्व कक्षाए पन इनफाक्ट गुजरात ना पन घड़ा बदा एलमनाई आपना बीजे मेडिकल कॉलेज वगेरा मा भणेला जे लोको अत्यारे विश्व वैश्विक कक्षाए सवती सारी इंस्टिट्यूट्स जे अमेरिका मा छे बद पन शरू थाए कियो छे आने जेम केवा मावियो छे आज एक खास डिस्चार्ज एक सो ओगणी स्लोकों नो तो थयूच छे पन ट्यूमुलेटिव आज दिन सुधी कोविर नाइंटीन मां पंदर सो जेतला लोकों डिस्चार्ज थाईने गया छे ने छिल्ला आपने जेम अ जनुरोच छे कि तमें धीरज राक्षो घबरावानी जरूरत नती पड़ पूरे पूरू संक्रमाण नीजे चेन चे एने ब्रेक करवा माटे आपने बध्धाय साथ सैकार आपवानू छे अने आ रीते आपने बध्धा साथे प्रयासो सरकार बध्धाज प्रयासो करी रही अने आपने जोईये पन छे रिजल्ट्स के पंदर सो जेटला लोक आजे डिस्चार्ज थाइने गया छे उत्रों तर आ नंबर माँ हजी पन वधारो थवानों छे अने आशाराखिये छे कि आ युद्धमा आपने बध्धा चौकस पने सफ़लता साथे इने इना उपर पांच बजे से आज शाम के पांच बजे तक 24 गंटे में कोरोना कोविट ट्वेटी नाइनटीन के 380 पॉजिटव केसे जाए हैं इस 24 गंटे के अरसे में 15 ऐसे लोगों का दुखद अफसान हुआ है कि जिनकी नित्यूर खास प्राइमरी कॉस जिसे कहते हैं कोविट ट्व संक्रमांट से भी हुआ है लेकिन इनका प्राइमरी कॉस ऑफ देथ कोई अन्य जो उनकी पहले से गंभीर विमारी थी उसकी वज़े से हुई है और ये संक्रमांट भी लगा है और उसकी वज़े से सेकंडरी रीजन रहा है उनके मृत्यू के लिए आज 119 जितने लोग बिलकुल जो कोविड की चिकीटसा ले रहे थे उनका इलाज हुआ था और बिलकुल सफलता पूरवक ये लोग इनकी ट्रीटमेंट पूर्ण होके डिस्चार्ज होके चले गए और इसके साथ कुल अभी तक जो डिस्चार्ज होए है इसका नंबर 1500 या हमारी जो recovery rate थी 7.43 यानि के 7.43 परसेंट था ये बढ़कर अभी इसके 3 गुना लगबग इसमें बढ़ाई हुई है 22 प्रतिशत से उपर हो गया है और 300 परसेंट इसमें हमें एक improvement दिखने को मिला है और इसमें खास आज कल पिछले 15 दिन से ऐसे अच्छे अच्छे जो गुजरात के सबसे अच्छे निपोन तजगन जो निशनात हैं ऐसे doctors खास करके जिनको critical care specialists, intensivists कहा जाता है इन सब से हमने बाचीट करके इन सब की पूरी team आज लगबग धाई से तीन घंटे हमारी जो COVID civil hospital में जो COVID की exclusive hospital है उसके अंदर पूरी team personal protection equipment सब पहन के उन्होंने सभी wards की मुलाकात लीदी, सभी patients के जो conditions है उसको देखा और उसके बारे में उन्होंने भी देखा कि quality of treatment कैसा है, उनके feedback भी मिले हैं और बहुत अच्छा उनका योगदान है इस तरह से रोज ये लोग आने वाले हैं और इनकी उपस्तिती से और भी हमें बहतर जो discharge के rates हैं और भी बढ़ जाएंगे जलती लोग अच्छे होके वापस जापाएंगे और बड़ी और भी बड़ी संख्या में लोग जो हैं ठीक होके चिकित्सा के बाद घर जापाएंगे इसमें खास गर्व की बात ये भी है कि ये जो डॉक्टर्स हैं डॉक्टर तुशार पतेल, डॉक्टर जिगर महता, डॉक्टर गोपाल रावल, डॉक्टर अमरीश और इस तरह से 10 से 15, 25 जितने इनके पूरे टीम से कल कॉंटाक भी हुआ है उन्होंने पूरा रॉस्टर ब से क्योंकि ये बीजे मेडिकल या गुजरात के ही अलग-अलग कॉलेजिस के स्टूरंस रहे हैं और इसकी एक सामाजिक रोन अदा करने के भावना से इन्होंने घोशिब किया है कि बिल्कुल फ्री ओफ कॉस्ट ये करेंगे, अभी तक जितने पेशिंस गुजरात में कुल पॉजिटिव आए हैं, 6625 और आज जो पेशिंस हैं अक्टिव उसमें से 26 लोग वेंटिलेटर पर हैं, क्रिटिकल हैं, 4703 लोग बिलकुल स्टेबल हैं और 1500 लोग बिलकुल डिस्चार्ज होके वापस घर चले गए हैं, आज मानिया मुख्यमंत्री श्री की अध्यक्षित हमें सिविल हॉस्पिटल को लेके काफी चर्चा विचारना भी करने में आयों बहुत सारे महत्व के निर्ना इलिये गए हैं, सबसे पहली बात कि दिल्ली से जो बिलकुल भारत के टॉप डॉक्टर्स हैं, ऐसे डॉक्टर रंबीत गुलेरिया, डॉक्टर राजेश चावल और डॉक्टर रोहित पंडिट जो एक टॉप पल्मनॉलोजिस्ट गिने जाते हैं, बिल्ली के मॉंबे के तजगन को भी स्पेशल हवाई जहाच्छे से गुजरात लाके, यहां के जो पेशन्स हैं, यहां के जो डॉक्टर्स हैं, इन सब के साथ इंटराक्ट करके, जो जो की ज़रूरत हो, तो वो सब करने काचने में लिया गया है, उतना ही नहीं, उसके बाद, आज यूएन मैता इंस्टिट्यूट में हमारे माननीय, नायब मुख्यमंत्री श्री नेतिन पटेल साथ की अध्यक्षता में, एक हाई पावर्ट के सभी ऑफिसर्स उपस्तित थे, ह दॉक्टर आनंद शुकला, दॉक्टर पार्थिद मैता, दॉक्टर दिक्षिद, दॉक्टर कमलेश उपादिया, दॉक्टर जेपी मोधी, इन सब की उपस्तिती में काफी सारी ब्रेंस्टॉर्मिंग आईडियाज मिले हैं, जिस सब का भी अमल करने का निरने भी आज लिय अच्छे अच्छे जो बेस्ट प्राक्टिस क्योंकि एक नई बीमारी है, स्वभावित है कि रोज बरोज इसमें अनुसंधान विश्व कक्षा में हो रही है, उसके जो जो भी लर्निंग्स हैं, उसे तुरंत ही हमारे यहां इंप्लिमेंट करने का भी एक निश्चर किया गया है और एथिक्स कमिटी के अप्रूवल भी आज ले लिया गया है और ये सब भी अच्छे अच्छे जे प्रयोग हैं, प्रकल्प हैं, पेशन्स की जो जान है बचाने के लिए उनकी डिस्चार्ज रेट्स पे और भी बढ़ा करने के लिए इप्रूव्मेंट लाने के लिए बहुत सारे अच्छे अच्छ डिसिजन्स ले गए हैं और ऐसे ही जितने भी हमारे ही यहां से जो ट्रेन होके ग्राजवेट किये हैं और जो अभी विदेश में हैं, अमेरिका जैसे देशों में और यही COVID-19 का ट्रीट्मेंट जो अच्छे-च्छे टॉप और अनुकरन करने का हमने एक डिसिजन लिया हैं तो इस तरह से सरकार की तरफ से पूरी प्रयास कर रहे हैं और इतने बहुत ही असरकारक निर्णय हम लोग ले रहे हैं इसमें पैसे की human resources की सबसे अच्छी जो knowledge base हैं, जो तजगन हैं, experts हैं इन सब का जो है निचोड इसमें हम लोग use कर रहे हैं और सबसे खास अनुरोध हैं अमदाबाद की जनता से की खास हमने focus इसमें आप जानते हैं कि कल एक बहुत ही महत्वपूर्ण निर्णय ये लिया गया है कि अमदाबाद city को लेके खास उसमें डॉक्टर राजीव कुमार गुपता को भी जिससे के वहा हम सबसे भी अनुरोध है कि संक्रमन रुकवाने में संक्रमन को रोकने में अब सब का बहुत ही महत्वयोगदान है अब सब की एक बहुत ही एहमियत की भूमिका है अगर हम लोग lockdown के जितने भी नियम है उससे बिलकुल अक्शर सहपालन करेंगे तो बिलकुल इसके संक्रमन को हम अब भी अच्छी तरह से रोक सकते हैं और हम चाहेंगे कि हम लोग धीरज रखें लेकिन बिलकुल एक मक्कमता से निर्धार करें और संकल्प करके इसी दिशा में काम करें सरकार पूरे-पूरी इसमें असरकारक कामदीरी कर रही है और आप सब की सहायता से सहकार से हम जरूर एंशॉर करेंगे के कोविट के साथ हमारी जो लडाई है उसमें हम जरूर हमें विजय मिलेगी नमशकार आपसक Yesterday and 5PM today in the 24 hours that elapsed, Gujarat has had 380 cases of COVID which have been positive. We've unfortunately had 15 people who are undergoing treatment for COVID-19. and who passed away with COVID as the primary cause of death. There have been 13 others who had other serious underlying conditions which are known as co-morbid conditions, but they also contracted COVID infections and unfortunately passed away in these 24 hours. Today as many as 119 people have successfully been discharged after undergoing treatment for COVID in our state and with this, the total number of people who have got discharged after undergoing successful treatment for COVID is 1500. As many as 1500 people have got discharged. If we compare the number of the recovery rate of today with the recovery rate that was there 15 days ago, there is a 300% improvement, increase in the recovery rate and it is now as much as 22% and this is indeed a matter of pride for us and we are trying to push this even further. We have had another very good breakthrough today. We have been in close contacts and we have been having discussions with some of the top doctors who are known as intensivists, critical care specialists of the state and today we have had discussions with them and the modalities were being worked out. We are very happy to share that today as many as four of them out of a full team of about 20 to 25 of them who have committed to every day come to the civil hospital and visit all the patients, look at the treatment protocols, give their inputs and ensure that the implementation, all of this is further, if there are any new developments, they are all woven in practice so that the recovery rate, the discharge rate is even further pushed up and so these are doctors like Dr. Tushar Patel, Dr. Jigar Mehta, Dr. Gopal Rawal, Dr. Amrish. These are some of the top names in the state and what is even more a matter of pride for all of us is that in the spirit of solidarity with humanity, with our state, with our nation, they have actually committed to do this on a free of cost basis with a sense of commitment for all that they have got from their medical colleges in the state where they got their education when they were young. Following this, today we had a very effective meeting which was chaired by our Honourable Chief Minister in which it was decided many decisions were taken in terms of really seeing how to further improve the recovery rate which has already gone up. As I said today, we have had 1500 people who have got discharged and the number is really going up on a daily basis. It was also decided that Gujarat wants to leave no stone unturned. It was decided that we would get some top level experts from Delhi, Bombay also to come here and visit our COVID care facility, the exclusive hospital here, the 1200 bedded hospital, COVID care hospital at the Medi-City Ahmedabad Civil Hospital. It was decided that we would fly them by a special aircraft. People like Dr. Radheep Guleria, the Director of AIMS, people like Dr. Rajesh Chabla, Dr. Rohit Pandit, who is a top pulmonologist of the country. Our Honourable Chief Minister personally spoke to the Union Home Minister, Sri Amit Shahsav, and it has been decided that all these experts would be flown in here at the earliest and they would spend a full day interacting with the patients, looking at all their treatment pathways, protocols, looking at their progression, interacting with the doctors here, with the other stakeholders, and giving all the valuable suggestions, help, and any possible assistance that we would need to make sure that the recovery rate is really pushed and we have more and more people successfully coming out of our hospitals. Today afternoon, we had a very effective meeting in this same context as was desired by our Honourable Chief Minister, Sri Vijayabhai Rupani, which was held at the UN Mehta Institute. It was chaired by our Honourable Deputy Chief Minister, Srinathin Patel Sahab, and attended by all the senior officers of the government and some of the top doctors of Ahmedabad. This included Dr. R.K. Patel, Dr. Atul Patel, who is one of the top ICMR specialists. he especially spoke about the mortality rates and pointed out how we are far better with some of the top European countries than the US and the reason is that all these cases, they are coming in with a lot of comorbidities and he explained how a lot of them come in at the last minute due to which we are not able to make sure that the patients survive. But he also nevertheless compared our mortality rates with those of some of these top developed countries and said how we are doing far better and how we are transparently sharing all these numbers without hiding any of the numbers. These are all really very valuable inputs that we got from them. We have also decided and taken very strident steps to ensure that some of the leading top research outcomes that are coming on a daily basis from some of the top institutes across the world are immediately ploughed back here with the help of our institutional ethics committee, with the help of our research teams and so we are really working on all of these also in parallel in a very big scale and today we had experts like Dr. Himanshu Patel, Dr. Ketan Desai, Dr. Anand Shukla, Dr. Parthir Mehta, Dr. Dixit, Dr. Kamlesh Upadhyay, Dr. JP Modi and all of these people are working, putting together all their resources, their knowledge, their contacts and all the knowledge and information at their command to make sure that we do everything possible to make sure that the recovery rate of the patients who are undergoing treatment in our hospitals is really pushed as far as possible. Today we carried out as many as 5,559 tests. This was possible using the pooling technique which is followed in many countries of the world and in some states of India and this is something that is being encouraged by ICMR as well. So on this note, we again want to assure all of you that the government is leaving no stone unturned. We are taking all possible steps, everything that is possible in terms of medicines, getting the best quality inputs. We are also doing tele-mentoring and getting some of the best experts of the country, of our state to interact with every patient and making sure that all the inputs from these people are actually applied on a real-time basis and we are seeing wonderful results of these, lots of patients with highly compromised immunity situations. Like we said yesterday, even patients with HIV, patients who have been in their late 80s, early 90s and who have been intubated are all coming out. So we are seeing such success stories with the help of tele-mentoring. So all this has been given a major fillip, a major boost with all these important decisions that are being taken by the government. And today, again, as I said, it has been decided to get these experts, top experts from Delhi to come and visit us for a full day. A special aircraft will be bringing them and our final appeal to all the citizens of Ahmedabad is that we need your full cooperation, we need your full participation and your full commitment to ensure that it is entirely in our hands. If we all collectively decide that we will 100% abide by social distancing, if we ensure that we will all wear a mask, if we ensure that we will continue to wash our hands, we can really bring down and break the chain of transmission of the disease. and the government is doing everything that is possible to ensure that the disease doesn't spread. We need your full commitment and we want you to completely resolve to make this happen. Thank you. I'll see you next time.